Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं होममेड रसगुल्ला। जी हाँ, बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी बनकर तैयार होंगे जिस तरह से मैं बना रही हूँ। तो चलिए फिर देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये बढ़िया सी रेसिपी अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। तो देखिए, मैंने मतलब दूध को बॉयल कर लिया है। अच्छा बॉयल आने के बाद मैंने इसे नीचे उतार लिया है। अब इसे लगातार तीन से चार मिनट लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसका टेम्परेचर थोड़ा डाउन हो जाए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे विनेगर वाला पानी। विनेगर वाला पानी मतलब कि आधा कटोरी मैंने पानी लिया था और दो चम्मच विनेगर। आप इसकी जगह नींबू का रस भी ले सकते हैं। थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड करेंगे और इसे मिक्स करते रहेंगे जब तक ये इसमें से छेना अलग ना हो जाए दूध में से। तो एक थोड़ा सा मैं और ऐड कर देती हूँ। तो एक बार फिर चलाएंगे। तो छेना बनाना बहुत ही इजी है, आप जानते ही हैं। इसी तरह से पनीर भी बनता है और इसी तरह से हम रसगुल्ले इसके बनाकर तैयार करेंगे। तो हमें पनीर बनाने की ज़रूरत नहीं है, इसी छेने का हमें इस्तेमाल करना है। तो छेना हमारा बहुत ही सॉफ्ट बन गया है और जिस तरह से छेना सॉफ्ट बनाना, इसी तरह से रसगुल्ले भी बहुत सॉफ्ट बनेंगे। तो थोड़ा टाइम पहले मैंने रसगुल्ले की रेसिपी आपके साथ शेयर की थी, उसमें मैंने मतलब कि कोई भी मैदा या कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल नहीं किया था। इसमें मैं थोड़ा सा इस्तेमाल करूँगी। तो जब भी मेरा मीठा खाने का दिल करता है ना, तो मैं सबसे पहले रसगुल्ले बनाकर तैयार करती हूँ। घर पे बनाना बहुत आसान है। तो चलिए अब क्या करते हैं, और जो पानी बच गया था मैंने उसे साइड पर रख दिया है। अब इसे हम छान लेते हैं। तो कॉटन का कपड़ा लेंगे और एक स्ट्रेनर लेंगे, बाउल लेंगे और इसे छान लेंगे इस तरह से। तो देखिए, मैंने स्ट्रेनर के ऊपर कॉटन का कपड़ा रख दिया है ना, और नीचे बाउल है ताकि उसमें पानी चला जाए। तो देखिए, मैंने छान लिया। अब छानने के बाद क्या करेंगे, इसमें है विनेगर का खटास और उसे हमें निकालना है इस पानी से। तो इसे अच्छी तरह से धोना है हमें, मतलब कि दो बार तो ज़रूर धोएंगे तभी इसमें से खटास निकलेगी। अगर नींबू का रस इस्तेमाल कर रहे हैं तब भी, अगर विनेगर इस्तेमाल कर रहे हैं तब भी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे ना, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। एक बार धो लिया, एक बार फिर धो लेते हैं। तो लीजिए, एक तो इसमें मतलब कि जो गर्म होता है छेना वो ठंडा हो जाएगा और आगे हमें काम करने में आसानी हो जाएगी। तो देखिए, मैंने अच्छी तरह से इसे निचोड़ लिया है, पर थोड़ा सा मैं इसे फिर भी रखूँगी साइड पर। तब तक हम बना लेते हैं चाशनी। तो डेढ़ कटोरी मैंने इसमें चीनी ऐड की है और तीन कटोरी मैंने इसमें डाला है पानी। पानी आप चार कटोरी भी कर सकते हैं, पाँच कटोरी भी कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। तो मैं तो तीन कटोरी ही पानी का इस्तेमाल करती हूँ, डेढ़ कटोरी चीनी में ज़्यादातर। तो इसे मिक्स करते हैं।
और फ्लेम मैं इसकी धीरे कर देती हूँ। और देखिए मैंने इसमें चार हरी इलायची भी ओपन करके ऐड कर दी ताकि इसका फ्लेवर भी इसमें आ जाए। तो चलिए फ्लेम करते हैं धीरे और फटाफट से हम अपने छेने को मसलना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हम फटाफट से बनाने वाले हैं रसगुल्ले। तो देखिए मैंने कम से कम चार मिनट के करीब हो गए हैं मुझे इस तरह से मसलते हुए। तो बिल्कुल सॉफ्ट करना है ये छेना हमें मतलब इसमें दाना वगैरह बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। देखिए इस तरह से हथेली से हमें इसे लगातार इस तरह से चलाते रहना है और अच्छी तरह से इसे सॉफ्ट करना है। ये देखिए इस तरह से मतलब बिल्कुल क्रीमी हो जाए, जिस तरह से मक्खन होता है ना वैसे हो जाए। अब मैं डालूँगी इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लावर। अब देखिए कई बार कहते हैं ना कि हमारे जो रसगुल्ले हैं चाशनी में जाते ही फट जाते हैं, तो अगर आप एक चम्मच के करीब इसमें कॉर्नफ्लावर या मैदा एक चम्मच ऐड कर देते हैं ना तो आपके रसगुल्ले कभी भी नहीं फटेंगे। लेकिन हाँ, उसे इस तरह से मसलना ज़रूरी है, अच्छी तरह से उसे सॉफ्ट करना, चिकना करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपके रसगुल्ले अच्छे स्पॉन्जी सॉफ्ट बनेंगे। तो देखिए मैंने इसमें कोई मतलब कि बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर वगैरह नहीं ऐड किया, तो टू पार्ट्स में मैंने इसे डिवाइड कर लिया है। तो काफ़ी समय हो गया है, मतलब सात से आठ मिनट हो गए हैं इसे मसलते हुए। आप मेरे हाथों पर देख ही रहे हैं कितना ऑयल आ गया है। अब हम इसे क्या करेंगे, छोटी छोटी लोइयाँ बना लेते हैं, या जितने बड़े आपको रसगुल्ले बनाने हैं उसी के हिसाब से आप इसकी लोइयाँ बना लीजिए। तो मैं मीडियम साइज़ के ही रसगुल्ले बनाऊंगी और ज़्यादा समय भी नहीं लगता है इसे बनाने में। हाँ, जब आप इसे ठंडा करके खाना चाहते हैं तो दो घंटे आपको फ्रिज में ज़रूर रखने पड़ेंगे इसे, ताकि चिल्ड हो जाएं और खाने में आए मज़ा। तो लीजिए लोइयाँ बनाकर मैंने कर ली हैं तैयार। अब इसके बनाएंगे बॉल्स। और बॉल्स भी मैं फ्रेंड्स आपको एक बात और बना बता दूं कि बॉल्स में क्रैक्स वगैरह नहीं होने चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। तो एक बॉल मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ। अगर आपको लगे कि इसमें क्रैक्स हैं तो आप इसे दोबारा इस तरह से हाथों से मसल लीजिए और उसे फिर राउंड राउंड कीजिए और बनाइए इसकी बढ़िया सी बॉल। तो सबसे सिंपल रेसिपी लगती है मुझे मिठाई अगर बनानी हो तो रसगुल्ले बनाना। देखिए अभी मुझे थोड़े से क्रैक्स इसमें दिखाई दे रहे हैं, तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा फिर एक बार मसल लेते हैं। ये जो स्टेप है ना ये बहुत ज़रूरी है, आपको बिल्कुल क्लीन बॉल बनाना पड़ेगा, बिल्कुल। ये देखिए इस तरह से। तो इसी तरह से मैं सारे बॉल्स बनाकर फिर आपको दिखा देती हूँ और फिर हम बनाते हैं उसके रसगुल्ले। चाशनी में डिप करते हैं उसे और उसे अच्छी तरह से बॉईल करते हैं। ये देखिए बन गए ना बॉल्स। तो चाशनी में भी बॉयल आ गया है। एक एक करके हम इसमें बॉल्स ऐड करेंगे।
और जो हरी इलायची का फ्लेवर है वो भी चाशनी में बहुत अच्छी तरह से आ जाता है इस तरह से। और फ्रेंड्स, इसे पाँच मिनट लगातार आपको बॉयल करना है हाई फ्लेम पर। ऊपर से कर देंगे इसे कवर और इसे पाँच मिनट लगातार बॉयल करेंगे। पाँच मिनट में अगर ये आपके बॉल्स नहीं टूट रहे हैं तो समझ लीजिए आपके रसगुल्ले बनेंगे बहुत ही ज़बरदस्त। तो आप देखिए डबल हो गए हैं, पाँच मिनट हो गए हैं। तो मैंने इसका ढक्कन साइड पर कर दिया है और इसे थोड़ा सा टर्न कर देते हैं। ज़्यादा इसे चलाना नहीं है क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं जब ये चाशनी में जाते हैं तो। तो इसे पाँच मिनट मैंने और पकाया है, यानी दस मिनट टोटल हो गए हैं। पर आपको कवर करके ही इसे अच्छे तरह से पकाना है क्योंकि देखिए इसमें झाग आनी बहुत ज़रूरी है और कवर करेंगे तभी इसमें अच्छी झाग आएगी। तो इसे इस तरह से टर्न कर देंगे, थोड़ा सा अलट पलट कर देंगे और सात से आठ मिनट हमें इसे और पकाना है। फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे पकने देंगे। लीजिए मैंने फिर एक बार सात से आठ मिनट इसे और पकाया और हमारे रसगुल्ले हो गए बिल्कुल तैयार। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से बन चुके हैं, बहुत अच्छी तरह से फूल चुके हैं। आप देख रहे हैं कोई भी रसगुल्ला हमारा टूटा नहीं है और चाशनी भी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। देखिए मैंने डेढ़ कटोरी चीनी और तीन कटोरी डाला था पानी, तो हमें एक्स्ट्रा इसमें से चाशनी निकालने की ज़रूरत नहीं है या साइड पर चाशनी बनाकर रखने की ज़रूरत नहीं है। इसी में ही हमारे जो रसगुल्ले हैं बहुत ही ज़्यादा जूसी हो जाते हैं। तो बस फ्लेम इसकी कर देंगे ऑफ और इसे करते हैं ठंडा। और कम से कम दो घंटे आप इसे ठंडा होने के बाद फ्रिज में ज़रूर रखिएगा। उसके बाद इसे ठंडा ठंडा एंजॉय कीजिए, मज़ा ही आ जाएगा। जब भी आप मीठा खाने का आपका मन करे, आप इस तरह से रसगुल्ले बनाकर मेरी तरह ज़रूर एंजॉय कीजिए। आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी आप मुझे ज़रूर बताएं। मैं तो करने वाली हूँ एंजॉय। तो दोस्तों फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।